हेलो गाइस, आज हम आपसे रूबरू होंगे एक बहुत ही महत्वपूर्ण ऐसा प्रश्न जो RAS ऑफिसर हैं, जो SDM के रूप में काम कर रहे हैं, जो SDO के रूप में काम कर रहे हैं, जो AC एंड EM के रूप में काम कर रहे हैं, assistant collector and executive magistrate, सहायक कलेक्टर के रूप में, इसमें अंतर क्या है? बड़ा कंफ्यूजन होता है। और ये ना केवल इंटरव्यू के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बल्कि जो लोग जॉब में हैं, जो लोग सर्विस में हैं, जो लोग RAS ऑफिसर के रूप में काम कर रहे हैं, उनके लिए भी ये समझने के लिए बहुत जरूरी है कि SDM, SDO और ACEM के बीच में क्या अंतर है। यानी उपखंड मजिस्ट्रेट, उपखंड अधिकारी और सहायक कलेक्टर, इनके बीच में अंतर क्या है। ये ऐसे शब्द हैं जिनको जानना जरूरी है। आप लोग चूंकि RAS_MAINS की एग्जाम आपने क्वालिफाई की है, आपको बहुत बहुत बधाई, और आप इंटरव्यू के अगले चरण की तैयारी के लिए बिल्कुल कटिबद्ध हैं, आगे बढ़ रहे हैं और अपनी मंजिल की तरफ आप बढ़ रहे हैं। और हमारी शुभकामनाएं कि आपको ये मंजिल मिले। और इस परिप्रेक्ष्य में सम्यक टीम ने एक बहुत ज़बरदस्त पहल की कि युवाओं को उनका लक्ष्य मिले। बिल्कुल निःशुल्क मार्गदर्शन आपको दिया जा रहा है और पूरी तरह से ना केवल आपके मॉक इंटरव्यू कराए जाएंगे, बल्कि बहुत सारी क्लासेज, चाहे वो कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड हो, चाहे वो RAS ऑफिसर्स के क्या ऑफिसर लाइक qualities होनी चाहिए। और जैसे कि आज हम आपको बता रहे हैं कि SDM, SDO और ACEM यानी उपखंड अधिकारी, उपखंड मजिस्ट्रेट, कार्यपालक मजिस्ट्रेट और सहायक कलेक्टर के बीच में अंतर क्या है। जब आपकी पोस्टिंग होगी RAS बनने के बाद, तो इन्हीं पदों पर आपको पोस्टेड किया जाएगा। तो हम, आ, मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं टीम सम्यक को, जिन्होंने ये पहल की और जो युवाओं के सपनों को साकार करने की दिशा में बहुत अच्छी पहल कर रहा है। Thanks again Samyak team. RAS interview की पूरी तैयारी के इस पायदान पर हम आपको ले चलेंगे आज SDM, SDO और ACEM यानी assistant collector and executive magistrate, उपखंड मजिस्ट्रेट, उपखंड अधिकारी और सहायक कलेक्टर, इनमें अंतर क्या है। मैं डॉक्टर G.L. Sharma हूं, मैं एक RAS ऑफिसर हूं और I am still a student, आपकी तरह अभी भी जिज्ञासु हूं। और ऋग्वेद कहता है कि आनो भद्रा क्रत्वो यंतु विश्वतः, let the knowledge, let the noble thought come from every side. तो ये तो अनंत सिलसिला है and knowledge is power today and knowledge becomes power when shared. ज्ञान जब बटेगा तभी वो शक्ति बनेगा। चलिए, तो राजस्थान administrative services के अधिकारी बनने की दिशा में आप बिल्कुल आगे बढ़ गए हैं और कुछ ही दूरी पर आप हैं। तो यहां मैं बता दूं कि ये प्रीमियर Civil_services है स्टेट की, सबसे टॉप मेन स्ट्रीम एडमिनिस्ट्रेशन है। और ऐसा मानते हैं कि सरकार में, गवर्नमेंट में और गवर्नेंस में जो कोर ऑफिसेज हैं, जो कोर महत्वपूर्ण पद हैं, वो चार ही होते हैं, पीएम, सीएम, डीएम और SDM.
अच्छा लग रहा है ना आपको? और आप SDM बनने की दिशा की ओर अग्रसर हैं। चलिए अब मैं आपको बताऊंगा कि इन तीनों में क्या अंतर है। आपको जब as a RAS officer appoint किया जाएगा तो सब डिवीजन में आपको लगाया जाएगा, डिस्ट्रिक्ट में लगाया जाएगा, स्टेट लेवल पर भी बहुत सारी डिलीवरिंग ऑफ द सर्विसेज होती हैं जो आप एक रेवेन्यू ऑफिसर के रूप में, एक लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के रूप में आप तैनात होते हैं। तो आपको SDM, SDO ये दोनों पद अभी बिल्कुल बराबर हैं, एक साथ ही दोनों का आप पदभार ग्रहण करते हैं। और ACEM की पोस्ट अलग है राजस्थान में। मैं आपको ये भी बताऊंगा, मेरे अगले भी सेशन आएंगे बहुत सारे, कि कितने राजस्थान में RAS ऑफिसर्स का कैडर कितना है। दिस इज 1050, 1050 का कैडर है, लेकिन आज करीब 850 RAS ऑफिसर कार्यरत है। अभी गैप है, वैकेंसीज हैं, तो और आगे आने वाले समय में भी वैकेंसीज आने वाली है। ये देखिए, SDM की बात करें सबसे पहले हम, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट, एक उपखंड मजिस्ट्रेट के रूप में, एक कार्यपालक मजिस्ट्रेट के रूप में RAS अपनी सेवाएं जब देता है तो क्या होता है, वो क्या उनके बीच में और SDO के बीच में क्या अंतर है। उसका पदनाम जो है कहीं SDM कहलाता है, कहीं SDO कहलाता है, यानी सब डिविजनल ऑफिसर। तो हम पहले SDM की बात करेंगे कि SDM के रूप में उसके क्या-क्या काम है। जब वो पूरे अपने क्षेत्र में, सब डिवीजन में एक लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करता है, कानून व्यवस्था की स्थिति को बनाए रखता है under CrPC, civil procedure code, that is 1973, एक सेंट्रल एक्ट जो 1973 में बना और इनेक्ट हुआ, और उसमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो चैप्टर्स हैं वो दो हैं जो लॉ एंड ऑर्डर को यहाँ पर अभिव्यक्त करते हैं और इनके लिए आपको वो पावर्स डेलीगेट की जाती हैं जो सीआरपीसी में आपके लिए हैं। पहला चैप्टर 8 कहता है कि security for the keeping of the peace and the good behaviour. आपको पुलिस कुछ मुलजिमों को ला करके पेश करती है कि ये लोग शांति भंग कर रहे हैं, कानून व्यवस्था बिगाड़ रहे हैं और इनके अच्छे आचरण के लिए इनसे सिक्योरिटी ली जाए, इनको पाबंद किया जाए। उसको कहते हैं कि इसको पाबंद करा दिया, SDM ने इसको पाबंद कर दिया। तो यहां ये सेक्शन 107, 116, 117, 122 में जब दोबारा से कोई पुनरावृत्ति होती है तो यहां ये कार्रवाई की जाती है और इसको जो पकड़ के लाती है पुलिस वो 151 में लाती है। कुछ लोग ये भ्रमित हो जाते हैं कि साहब ये चैप्टर 11 जो है ये भी कहीं ना कहीं काम आता है SDM के, लेकिन ये preventive action of the police है, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट का नहीं है, पुलिस का है। उसमें 151 की धारा जो है वो कहती है कि arrest to the prevent the commission of the cognizable offence. जब कोई संज्ञेय अपराध, संज्ञेय अपराध का मतलब जिसमें पुलिस बिना वारंट के किसी व्यक्ति को अरेस्ट कर सकती है, वो संज्ञेय अपराध कहलाता है, कॉग्निजेबल ऑफेंस। तो जब कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस करने की दिशा में अग्रसर होता है तो पुलिस उस ऑफेंस को करने से रोक देती है किसी व्यक्ति को, तो वह 151 में उसको अरेस्ट करती है।
और मैं आपको बता दूं कि अंग्रेजों ने हमारे देश में डेढ़ सौ से दो सौ वर्षों तक, सौ डेढ़ सौ वर्षों तक मान लीजिए, क्योंकि आईपीसी जो लागू हुई 1860 में हुई और उसी समय में सीआरपीसी भी बनी थी। तो आप देखिए कि ये 100 वर्षों से ज़्यादा अंग्रेजों ने जो शासन किया वो एक सौ इक्यावन के आधार पर किया, और इससे पहले उनके दूसरे जो कॉमन कोड थे वो लग रहे थे। और यहाँ जब मैकाले ने ये बनाई, आईपीसी बनाई, सीआरपीसी बनाई, और फिर एक एविडेंस एक्ट भी बना जो अठारह सौ बहत्तर में बना, और आज भी वो अठारह सौ बहत्तर का ही लागू है। और आपको पता है आईपीसी अठारह सौ साठ की लागू है। इन्होंने शासन किया इस एक सौ इक्यावन के आधार पर। तो यहाँ ये एसडीएम को पावर है कि वह उन मुलजिमों से एक अच्छे व्यवहार के लिए, शांति बनाए रखने के लिए, सदाचार के लिए प्रतिभूति लेता है, सिक्योरिटी लेता है और उनको छोड़ता है, पाबंद करता है। एक साल के लिए कर सकता है, लेकिन सामान्यतः छह महीने के लिए किया जाता है, राइट। तो this is the power of the SDM. Again, maintenance of the public order and tranquillity, लोक क्षेत्र में व्यवस्था और ट्रैंक्विलिटी, शांति बनाए रखने के लिए चैप्टर 10 यहां पर काम में लिया जा रहा है। और चैप्टर 10 में ये सेक्शन हैं बहुत सारे, उसमें खास खास जो आपको काम में आते हैं वो ये चैप्टर काम में आते हैं कि आप सिविल बल का प्रयोग करके, सिविल बल मीन्स नॉट आर्म्स, लाठी वगैरह, इनके माध्यम से आप डिस्पर्स कर सकते हैं किसी क्राउड को, किसी मॉब को, किसी भीड़ को। तो यहाँ एक सौ उनतीस आप काम में ले सकते हैं। एक सौ तैंतीस पब्लिक न्यूसेंस को आप हटा सकते हैं, और पब्लिक न्यूसेंस को हटाने के लिए ऑर्डर दे सकते हैं, निषेधाज्ञा जारी कर सकते हैं, और वो नहीं हटाता है तो उसके खिलाफ आप लीगल एक्शन कर सकते हैं, राइट। एक सौ चौवालीस आप सब जानते हैं जिसको कर्फ्यू कहा जाता है, निषेधाज्ञा धारा एक सौ चौवालीस लग गई। तो उपखंड अधिकारी अपने क्षेत्र में धारा एक सौ चौवालीस लगा सकता है, किसी चीज को निषेधित कर सकता है, चाहे वो किसी से संबंधित हो। कोई भी पांच या पांच से अधिक लोग एक जगह इकट्ठा नहीं हो सकते। कहीं भी वो किसी मोबाइल के नेटवर्क को लेकर के और किसी इंटरनेट के नेटवर्क को लेकर के पाबंद कर सकता है, उस पर रोक लगा सकता है। इस तरह की गतिविधियां एसडीएम रोकने के लिए सक्षम है। धारा एक सौ चौवालीस, धारा एक सौ पैंतालीस, एक सौ छियालीस और एक सौ अड़तालीस, किसी भूमि पर या किसी जल वाटर बॉडी पर कहीं कोई डिस्प्यूट है उसके उपयोग को लेकर के, और उसकी ऑनरशिप की बात अलग है, लेकिन पोजीशन को लेकर के कोई डिस्प्यूट है तो यहाँ एक सौ पैंतालीस की कार्रवाई की जा सकती है। किसी क्षेत्र, किसी प्लॉट, किसी घर में, मकान में, प्रॉपर्टी में इस तरह का कोई विवाद है तो एक सौ पैंतालीस, एक सौ छियालीस की कार्रवाई होती है। एक सौ अड़तालीस में लोकल इंक्वायरी एसडीएम कंडक्ट कराता है अपने किसी जूनियर एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट को, जैसे सामान्यतः तहसीलदार, नायब तहसीलदार को वो एक इंक्वायरी ऑफिसर नियुक्त करता है जो उसकी जांच करता है और रिपोर्ट एसडीएम को पेश करता है।
राइट। SDM के और दो तीन काम हैं। एक तो एमपीआर होती है, मिसिंग पर्सन्स रिपोर्ट होती है, जो कुछ आदमी, कुछ औरत, कुछ बालक, कुछ बच्चे खो जाते हैं, मिसिंग हो जाते हैं, उनकी रिपोर्ट एक थाने में दर्ज होती है और वो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट यानी SDM के यहाँ दर्ज करानी होती है, उसको एमपीआर कहते हैं। मिसिंग पर्सन रिपोर्ट यहाँ पर होती है, उसकी कार्रवाई SDM करता है। जब वो मिल जाता है, नहीं मिलता है तो फिर वारंटी भी जारी करता है SDM, और मिल जाता है तो SDM के पास उसको पेश किया जाता है। SDM महिला होने के नाते अगर वो कहीं भी जाना नहीं चाहती तो उसको नारी निकेतन भेजता है, अगर माइनर है तो सीडब्ल्यूसी को भेजता है, चाइल्ड वेलफेयर कमेटी को भेजता है जो हर डिस्ट्रिक्ट में होती है, और इस तरह की कार्रवाई होती है। एक अगर विवाह के सात वर्ष के अंदर कोई भी विवाहिता की मौत होती है तो उस मौत के कारणों को जानने के लिए एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट इंक्वेस्ट रिपोर्ट बैठाता है, 176 सीआरपीसी। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सामान्यतः तो कोई मरता है तो एक मर्ग होती है, इंक्वेस्ट होती है, वो पुलिस कर लेती है, दैट इज 174 सीआरपीसी। लेकिन कोई संदिग्ध परिस्थितियों में और विशेष जिसके कारण हो सकते हैं, वहां एक सौ छिहत्तर लागू होती है, 176। ये SDM का रोल है, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट का रोल है, राइट। और चूंकि ACEM भी एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट, अब हम ACEM की चर्चा करेंगे बाद में, इसके बाद दोनों पावर होती है, assistant collector and executive magistrate. तो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट में इसको एक दो थाने का क्षेत्र मिला हुआ होता है, उन पर यह सारी कार्रवाई जो SDM करता है वो ये भी करता है, right, being an executive magistrate, यानी एक कार्यपालक मजिस्ट्रेट के रूप में ये अपनी कार्रवाई संपादित करता है डेफिनेटली। और उसके बाद में SDM अपने थाना जो क्षेत्र होते हैं, ये काम ACEM भी करता है एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के रूप में, उन थानों का नियमित रूप से इंस्पेक्शन करता है, वहां कौन से आर्म्स हैं, हथियार हैं, कैसे उनको लाइसेंस उनका रिन्यूअल हुआ नहीं हुआ है और क्या स्थिति है, वहां जो कैदी हैं और जिनको 24 घंटे के अंदर अंदर पेश करना होता है एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के यहाँ, जुडिशियल मजिस्ट्रेट के यहाँ, वो क्या सही स्थिति में रखे हुए हैं, कहीं उनका ह्यूमन राइट्स वॉयलेट तो नहीं हो रहा है, और जो थाने की जो भी स्थितियां हैं वो सारी स्थिति रोजनामचा लिखा जा रहा है कि नहीं लिखा जा रहा है, प्रॉपर मेंटेन पूरा रिकॉर्ड है नहीं, पुलिस थाने का इंस्पेक्शन करने का अधिकार एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के रूप में SDM को है डेफिनेटली। अब हम एसडीओ की बात करेंगे। SDM सब डिविजनल मजिस्ट्रेट था, यानी मजिस्ट्रेट यानी आपको डंडा याद आता है, वो कानून व्यवस्था की स्थिति को बनाए रखता है अपना क्षेत्र में, और पुलिस का जो है काफी नियंत्रण SDM के पास उस समय होता है जब वो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के रूप में काम करता है, राइट। अब यहाँ एसडीओ सब डिविजनल ऑफिसर, उपखंड अधिकारी के रूप में एक RAS ऑफिसर कैसे काम करता है, क्या क्या उसको पावर्स होती हैं, वो यहां पर हम डिस्क्राइब करेंगे। एक लैंड रिकॉर्ड ऑफिसर होता है एसडीओ, यानी जो जमीन है, जो लैंड है, ऐसा कहा जाता है कि सबे भूमि गोपाल की। और जब राजस्थान टीनेंसी एक्ट 1955 में बना तो उस समय अक्टूबर में जो फसल जिसने बोई थी, सरकार की मंशा ये थी कि जो आदमी, जो किसान, जो टीनेंट, जो पीजेंट जो बो रहा है, खेती कर रहा है, खेत में मेहनत करके, उसको उसका अधिकार मिले, उसको उसको ऑनरशिप भी मिले, वो रैयतवाड़ी प्रणाली, जमींदारी प्रणाली, इन सब का शिकार ना हो, वो यहाँ पर कहीं ना कहीं जो बीच के जो मध्यस्थ लोग हैं उनका कहीं शिकार नहीं हो जाए। तो सरकार ने तय किया कि अक्टूबर में जब फसल खड़ी होती है उस वक्त जिस खेत में जिस व्यक्ति ने फसल बोई है, जिस व्यक्ति ने शोइंग की है, फसल बोई है, वो उसका मालिक होगा। और टीनेंसी एक्ट लागू हुआ 1955 में, और फिर वो जिसके तहत लोगों को खातेदारी दी गई, राइट ऑफ रिकॉर्ड दिया गया जिसको आरओआर कहते हैं। जमाबंदी में एक खातेदारी अधिकार होते हैं जिनको आरओआर कहा जाता है, और वो लैंड रिकॉर्ड ऑफिसर के रूप में एसडीओ काम करता है, जब वो एक रेवेन्यू कोर्ट ऑफिसर के रूप में कोर्ट में बैठता है। यहां दोनों राजस्थान टीनेंसी एक्ट यानी राजस्थान काश्तकारी अधिनियम 1955 और राजस्थान लैंड रेवेन्यू एक्ट भू राजस्व अधिनियम 1956, इन दोनों के तहत कार्रवाई करने के लिए एसडीओ जो है वो एम्पावर्ड है। SDO court is the first initial court to hear the suits and the applications regarding the disputes of the agricultural land. जो भी कृषि भूमि है उन पर जो भी डिस्प्यूट होते हैं इनिशियली एसडीओ के न्यायालय में, उसके न्यायालय के क्षेत्र में आते हैं और वहां पर दर्ज होते हैं। तो रेवेन्यू कोर्ट के रूप में एसडीओ काम करता है, कोर्ट ऑफिसर के रूप में, delivering the various government services, schemes, programmes, right, जो सरकार की जितनी भी योजनाएं हैं उनको इंप्लीमेंट करने का और उस पात्र व्यक्ति तक उन स्कीम्स का लाभ पहुंचाने की जिम्मेदारी एसडीओ की होती है। Apart from conducting the revenue administration, revenue administration का हेड वहां पर होता है। यहां पर पटवारी होते हैं, रेवेन्यू इंस्पेक्टर्स होते हैं, राइट, जिनको गिरदावर भी कहा जाता है, अमीन भी कहते हैं कई बार, और उसके बाद में नायब तहसीलदार, फिर तहसीलदार, इन सबका जो हेड है वो एसडीओ होता है, सब डिविजनल ऑफिसर। तो यहां वो एक रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन का हेड होता है and administrative monitoring of the sub division. पूरे सब डिवीजन में जो प्रशासन तंत्र होता है, जो उसके सबॉर्डिनेट लाइन डिपार्टमेंट के जो लोग होते हैं, उन सब के बीच में कोऑर्डिनेशन, उन सब के बीच में आ, कहीं ना कहीं कन्वर्जेंस का काम जो करता है वो एसडीओ करता है। और डिफरेंट ऑफिसेज जो हैं उनका इंस्पेक्शन, उनका निरीक्षण और कन्वर्जेंस करने का काम लाइन डिपार्टमेंट के बीच में, चाहे वो बिजली विभाग है, चाहे वो पानी का विभाग है, चाहे वो दूसरे शिक्षा का विभाग है, आंगनबाड़ी, महिला बाल विकास, जितने भी विभाग हैं, एनिमल हस्बेंड्री, एग्रीकल्चर, उनके बीच में कन्वर्जेंस, कोऑर्डिनेशन का काम एसडीओ उपखंड अधिकारी के रूप में उसको होता है। और डिफरेंट प्रकार के सर्टिफिकेशंस होते हैं, चाहे वो कास्ट सर्टिफिकेट हो, ईडब्ल्यूएस हो, और दूसरे प्रकार के सर्टिफिकेशंस और गवर्नमेंट की योजनाएं हैं, स्कीम्स हैं, उनका पूरी तरह से इफेक्टिव एंड एफिशिएंट इंप्लीमेंटेशन का जो काम है वो एसडीओ का होता है। अब हमने बात की थी एसडीएम, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट, जो मजिस्ट्रेट पावर सीआरपीसी के तहत एक्सरसाइज करता है, राइट, गॉट इट। और दूसरा एसडीओ, उपखंड अधिकारी, जो एक रेवेन्यू ऑफिसर के रूप में, एक रेवेन्यू कोर्ट के अधिकारी के रूप में, प्रिसाइडिंग ऑफिसर के रूप में काम करता है, मुकदमों को सुनता है, विवादों को सुलझाता है और लैंड रिकॉर्ड ऑफिसर के रूप में कहीं ना कहीं वो दुरुस्ती भी करता है। जो लैंड रिकॉर्ड में कोई प्रॉब्लम्स हो जाती है माइनर, उनको कहीं ना कहीं वो दुरुस्त कर जाता है। उसकी एक पूरी एक उनको चेकलिस्ट और आउटलाइन दी हुई है कि व्हाट ही कैन डू और नॉट, पूरा एक दिया हुआ है, राइट। अब एक पद होता है ACEM, assistant collector and executive magistrate, सहायक कलेक्टर और कार्यपालक मजिस्ट्रेट। ये हालांकि पद कम है, पूरे राजस्थान में लगभग सत्तर के लगभग पद हैं और कुछ खाली भी रहते हैं, और जनरली एसडीएम के पास ही इसका चार्ज होता है। और सबसे पहले ACEM के रूप में ही जो प्रारंभिक नियुक्ति होती है वो प्रावधान ACEM के रूप में करने का है, लेकिन चूंकि एसडीएम भी लगाते हैं और बहुत सारे अधिकारियों को सीधे सीधे एसडीएम लगा दिया जाता है, हमको भी सीधे सीधे एसडीएम लगा दिया गया था। लेकिन मैं ये मानता हूं कि एक दो तीन साल का कम से कम ACEM का अनुभव RAS ऑफिसर को दिया जाना चाहिए, उसके बाद एसडीएम लगाया जाना चाहिए। एसडीएम के रूप में थोड़ी जिम्मेदारी बढ़ जाती है और यहाँ एक लिमिटेड होता है, आपको ओवरऑल एक मॉनिटरिंग का काम नहीं करना होता, एसडीएम को मॉनिटरिंग का काम करना होता है। ये दोनों पद एक साथ धारण किए जाते हैं, राइट। वही जो ऑफिशिएटिंग व्यक्ति होता है एसडीएम कहलाता है जब सीआरपीसी पावर यूज करता है, एसडीओ कहलाता है जब पूरे उपखंड का एडमिनिस्ट्रेटिव हेड होता है और एक रेवेन्यू ऑफिसर होता है। रेवेन्यू कोर्ट में एक मजिस्ट्रेट के रूप में, सॉरी, एक कोर्ट के प्रिसाइडिंग ऑफिसर के रूप में वो वहां पर मुकदमों की सुनवाई करता है, तो एसडीएम के रूप में करता है। इसी तरह से असिस्टेंट कलेक्टर जो है वो भी मुकदमों की सुनवाई करता है, लेकिन एक अंतर बहुत स्पष्ट, राजस्थान टीनेंसी एक्ट यानी काश्तकारी अधिनियम 1955, ये पावर तो एसडीएम के साथ साथ एसडीओ के साथ साथ ACEM को होती है, असिस्टेंट कलेक्टर को, राइट, 1955। लेकिन दूसरा जो एक्ट है राजस्थान लैंड रेवेन्यू एक्ट 1956, इसकी जो पावर है ये असिस्टेंट कलेक्टर के पास नहीं होती, राइट। ये पावर ACEM के पास नहीं होती है। ये मेजर अंतर है जो एसडीओ और असिस्टेंट कलेक्टर के रूप में यहाँ पर अंतर होता है। और दूसरा, ACEM जो है ओवरऑल एडमिनिस्ट्रेशन का हेड नहीं होता, उसकी अपनी लिमिटेशन है, वो कोर्ट में अपना काम करता है, एक्सरसाइज करता है, और एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के रूप में उसको कोई भी अगर एक थाना दिया हुआ होता है तो उसके जो सीआरपीसी के जो मामले हैं, जैसे 107, 151 के जो मामले हैं, 116, 107, 151 में जो मुलजिम पकड़ के लाए जाते हैं, उनको सिक्योरिटी लेकर के और उनके लिए गुड बिहेवियर और सदाचार शांति व्यवस्था कायम रखने के लिए प्रतिभूति उनसे ले सकता है, उनको बाउंड डाउन कर सकता है, राइट। तो ये SDM की तरह ये ईएम का जो रोल है ये भी ACEM कर सकता है। तो मैंने कहा कि both works revenue courts as well as the law and order, ACEM दोनों काम कर रहा है, लेकिन रेवेन्यू कोर्ट में ये इसकी लिमिटेशन है कि ये एक्ट की पावर वो एक्सरसाइज नहीं कर सकता, केवल एसडीओ ही करेगा, ये ACEM नहीं कर सकता। अब मैं थोड़ा सा फास्ट चलूंगा और इसको हम सेशन को कंक्लूड करेंगे। यहाँ पर मैंने 25 पी डिस्कवर किए हैं कि 25 पी के रूप में ऑफिसर लाइक qualities एक RAS ऑफिसर के रूप में आप में होनी चाहिए। आपसे अपेक्षा करती है जनता, सरकार, गवर्नेंस, शासन, और कि आप कैसे सुशासन दे पाएंगे एक RAS ऑफिसर बनने के बाद, वो 25 पी में मैंने समेट लिया है। तो आप फटाफट फटाफट देखें, पॉजिटिविटी होनी चाहिए, ऑप्टिमिस्टिक एटीट्यूड रखें हमेशा। कुछ भी आप चाहे शासन का काम कर रहे हैं, चाहे अपने कार्यालय का काम कर रहे हैं, चाहे जनता के बीच जाकर के कुछ कर रहे हैं, power of knowledge, knowledge is power and knowledge becomes power when shared. और माइकल फूको कहता है कि knowledge is power in the era of the globalisation. तो आज का युग क्या है? नॉलेज का युग है। तो पूरा पढ़ें, गुने और उसको अप्लाई करने की कोशिश करें। प्रोफेशनल प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए आप में, जिसमें पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में उसको कहा जाता है new public management, right. Punctuality होनी चाहिए, टाइम मैनेजमेंट आप रखें, पर्सनल एग्जाम्पल दें ऑनेस्टी का, इंटीग्रिटी का, राइट। पब्लिक रिप्रेजेंटेशन के साथ में ड्यू रेस्पेक्ट दें, उनको आदर सम्मान बराबर दिया जाना चाहिए, because here is the democracy, we are the largest and successful democracy in the world. हम दुनिया के सबसे सफल लोकतंत्र हैं और एक बहुत ही एग्जाम्पलरी एग्जाम्पल हमको पेश करना चाहिए कि हमारे यहाँ जनता का, जनता के द्वारा और जनता के लिए शासन प्रणाली है। तो जनप्रतिनिधियों को हमेशा ड्यू रेस्पेक्ट आपको देना चाहिए। फिलोसफर, आप में मॉरल्स, आप में एथिक्स होने चाहिए। एक अच्छे, एक अच्छा एथिक्स आप एग्जाम्पल आप सेट करें अपने कंडक्ट से, अपने टास्क से। आपको प्रोएक्टिव रहना चाहिए, क्विक रेस्पॉन्स, क्विक डिस्पोजल आपको करना चाहिए। प्रॉपराइटी, राइटनेस, जो भी करें सही करें, रैशनली करें। परसेप्शन टू बी क्लियर, एकदम आपकी जो आपका डिसीजन है, आपकी जो दृष्टि है, आपका परसेप्शन है, वो बहुत ही क्लियर होना चाहिए। पब्लिक डीलिंग में आपको मास्टर होना चाहिए। प्रेस और मीडिया के साथ में मैनेजमेंट करके रखें। Proximal relations with the police, police और प्रशासन दोनों एक पहिए, दो पहिए हैं गाड़ी के, हमेशा साथ चलते हैं। और पूरा पूरा गवर्नेंस सिस्टम, पूरा सुशासन तीन चीजों पर ही चलता है, प्रशासन, पुलिस और डेवलपमेंट। तीन प्रकार के एडमिनिस्ट्रेशन है। एक तो प्योर एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है, जिसको रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन कहते हैं, एक police administration, and third one is developmental administration, जो विकास का शासन है, चाहे वो ग्रामीण विकास से संबंधित है, चाहे पंचायती राज से संबंधित है, वो तीनों तीनों एक साथ चलते हैं और तीनों में इक्विलिब्रियम बैलेंस जब तक नहीं होगा तब तक सुशासन नहीं दे पाएंगे आप। Principle practice what you preach, आप जो लोगों को कहते हैं वो आप करें, आप दिखें। ऐसे कहा जाता है कि महात्मा गांधी और कार्ल मार्क्स में पॉलिटिकल साइंस के बच्चों से प्रश्न पूछा जाता है कि दोनों एक साथ आपके पास हैं मान लीजिए, और दोनों में से किसी एक को मारना है, जैसे हवाई जहाज में यात्रा कर रहे हैं या किसी पानी के जहाज में, वहाँ वजन ज़्यादा हो गया, और एक कार्ल मार्क्स है, एक महात्मा गांधी है, दोनों को आप जानते हैं, दोनों के प्रिंसिपल्स जानते हैं, और दोनों में से एक को आपको पटकना है, यानी एक को जीवित रखना है, दूसरे को जीवित नहीं रखना, आप चुनाव आपका क्या होगा? तो लोग सब अलग अलग एग्जाम्पल देते हैं, लेकिन जो इंडियन लोग हैं वो कहेंगे महात्मा गांधी को जीवित रखिए। क्यों रखिए? वो अपने कंडक्ट से, उनका जैसा जीवन, जीवंत आदमी जो वो सोचता है, कहता है, वो करता है, उसने ऐसा गांधीवादी जीवन जिया है, ऐसा व्यक्ति मिलना दुर्लभ है। गांधी जी ने कोई नई बात नहीं बताई, कोई दर्शन नया नहीं बताया, वही जो हमारे महात्मा बुद्ध ने बताया, महावीर स्वामी ने बताया, वही अहिंसा परमो धर्म है, शांति, सदाचार, ये सब बताए। लेकिन उनका व्यक्तित्व बड़ा विचित्र है। व्यक्तित्व ऐसा है जो वो कहते हैं वही कर रहे हैं, वही अपना रहे हैं, दुनिया को बिल्कुल वही एग्जाम्पल सेट कर रहे हैं। लेकिन कार्ल मार्क्स, कार्ल मार्क्स में वो सारी बुराइयां थी जो एक व्यक्ति में होनी चाहिए, राइट। लेकिन उसने जो कहा, उसकी जो फिलोसॉफी है वो बड़ी यूनिक है। वो जो वैज्ञानिक समाजवाद है, जो सोशलिज्म है, जो कम्युनिज्म है, जो उसने दिया, उसने तहलका मचाया। उन्होंने दुनिया को सबसे ज्यादा प्रभावित किया, गहराई से प्रभावित किया कार्ल मार्क्स के विचारों ने, व्यक्ति ने नहीं। तो कार्ल मार्क्स व्यक्ति के रूप में उसकी जरूरत नहीं है, उसके विचार हमारे पास आ चुके हैं, दैट्स ऑल। तो हमको गांधी को बचाना है, मार्क्स को नहीं बचाना। तो इसी तरह से हमें जो प्रिंसिपल, जो प्रैक्टिकल हम लोग किसी को बताते हैं, वो हमें जीवन में जीना है। हमें परफेक्शनिस्ट होना है, लॉ भी पता होना चाहिए, रूल्स भी, और हमें प्रोसीजर को पूरा फॉलो करना चाहिए और पता होना चाहिए, प्रूडेंट एंड डिसीजिव होना चाहिए, राइट। कंटिन्यू डिलीजेंस, प्लीजिंग पर्सनैलिटी, पर्सोनेबल, आप ऐसा लगना चाहिए कि कोई SDM, कोई SDO, कोई ACEM, यानी कोई RAS ऑफिसर आपसे बात कर रहा है, आपसे डील कर रहा है, आपके यहाँ आया है, ऐसा लगना चाहिए। कहते हैं कि justice is not only delivered but feel also, मतलब न्याय केवल होना नहीं चाहिए बल्कि दिखना चाहिए। It should be सोन, मतलब दिखाई देना चाहिए, राइट। प्रैग्मेटिक अप्रोच होनी चाहिए, प्रैग्मेटिक बहुत ही प्रैक्टिकल व्यवहारिक आपकी अप्रोच हो। Patron of the poor, sensitivity होनी चाहिए। एम्पैथी, EQ ज्यादा से ज्यादा आप में हो। Put yourself in other shoes, अपने आप को दूसरे के जूते में, दूसरे के पैर में रख करके देखें। Feel it, right. Passionate, empathy, जिसकी बात डैनियल गोलमैन करते हैं, वो कहते हैं कि EQ is more important than IQ। Promising, committed होना चाहिए। आपने किसी को कुछ कमिट कर लिया, कुछ काम करना है जनता का, पब्लिक का, नागरिकों का, तो वहां आप उसको करिए, कैसे भी करिए, कोशिश करके और उस कमिटमेंट को पूरा करिए। पेशेंस लिसनर, अगर किसी नागरिक की बात, किसी की व्यथा, किसी दुखी व्यक्ति की पीड़ा आपने सुन ली और धैर्य के साथ आपने उसको सुन लिया, उसका आधा दर्द दुख दूर हो जाएगा। I mean it, मैं सही बता रहा हूं आपको। और वो उसका काम हो या नहीं हो, वो लोग ये कहेगा कि यार साहब ने मेरी बात सुन ली और मैं बहुत सुखी हूं इस बात से, और मुझे तसल्ली है और मुझे उम्मीद है कि मेरा काम भी हो जाएगा। पोलाइट बनिए, प्लेसिड बनिए एंड पायोनियर एंड पॉपुलर। कोशिश करें कि जनता के बीच में आप एक फेस हैं, you are the face of the government, आप गवर्नमेंट का चेहरा हैं, तो गवर्नमेंट की जो भी स्कीम्स हैं, जो प्रोग्राम हैं, वो सब के सब आपके माध्यम से कहीं ना कहीं लागू किए जाएंगे और वो एक फेस के रूप में आप के लिए लोगों का ऐसा महसूस होना चाहिए लोगों को कि ये गवर्नमेंट है, ये गवर्नेंस है और ये हमें सुशासन देने में समर्थ है। अब देखिए RAS के सर्विस जो रूल्स हैं, Civil_services रूल्स 1950 में बने और ये कैडर की अलग बात है, 1 अप्रैल से लागू हुए, ये केवल इंफॉर्मेटिव है और बहुत सारी सर्विसेज आपको यहाँ पर अलॉट होती हैं। और सबसे पहले 1950 में 3 सर्विसेज यहाँ पर शुरू की गई थी, RAS, RPS और RJS। ये तीनों सबसे पहले नोटिफाइड की गई 3 सर्विस, और उसके बाद में इनका कैडर अलग-अलग बनाया गया। लेकिन सबसे पहले 1953 में RAS ऑफिसर का 550 का कैडर यहाँ पर डिसाइड किया गया था और उसके बाद में आज ये कैडर 1050 तक यहाँ पर पहुंच चुका है, राइट। और सबसे पहले असिस्टेंट सेक्रेटरीज के रूप में पोस्टिंग दी जाती थी, लगाया जाता था। 52 में सबसे पहले 17 RAS ऑफिसर आए थे, 17 RAS officer were appointed as a probationers, assistant secretary के रूप में उनको लगाया गया था, फील्ड में नहीं लगाया गया था, राइट, डायरेक्टली।
और फिर इनको, जैसा कि मैंने बताया आपको कि एक्स्ट्रा मजिस्ट्रेट के रूप में उनकी नियुक्ति हुई थी। एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट की पावर तो दे दी, लेकिन एक्स्ट्रा मजिस्ट्रेट के रूप में उनसे काम करवाया जा रहा था। सीधा सब डिविजनल मजिस्ट्रेट नहीं बनाया गया था शुरू में, शुरुआती दौर में। और जो ट्रेनिंग की बात है, वो ट्रेनिंग इलाहाबाद में सबसे पहले हुई थी, जो 51 में स्थापित हुआ था। हमारे यहाँ ट्रेनिंग का जो ओटीएस है, एससीएम रीपा, ये बाद में इमर्ज हुआ और सबसे पहले जोधपुर में बना। जोधपुर में चला, फिर उसको जयपुर लेकर के आए थे। ये कहानी मैं अगले जो मैं सेशन लूंगा आपका इंटरव्यू का, वो पूरा डिटेल बताऊंगा about the RPSC, about the HCM RIPA, about the RAS cadre, about the RAS service cadre. This is the premier civil service of the state. ये पूरा एक मैं सेशन लूंगा, वो सारी चीजें बताऊंगा। अभी ब्रीफ में हम और एक बार बात कर लें। हिंदी में यहाँ पर ये स्लाइड है, SDM, SDO यानी ये ईआरओ होता है, इलेक्टोरल रजिस्ट्रेशन ऑफिसर होता है। जब चुनाव कराते हैं तो ईआरओ होता है। विधानसभा के चुनावों में, आम चुनावों में ईआरओ के रूप में SDM यहाँ पर काम करता है। कौन कौन से काम होते हैं, एट ए ग्लेंस आप देखिए। <clears throat> उपखंड अधिकारी के SDM के काम, रेवेन्यू कोर्ट, लैंड रेवेन्यू, भूमि रूपांतरण करता है, रोडा, पीडी एक्ट, जुडिशियल एक्ट, मतलब आप दुनाली बंदूक का लाइसेंस भी देते हैं, राइट। निर्वाचन चुनाव, प्रोटोकॉल, जन सुनवाई, रात्रि चौपाल, आरसीएम। अब ऐसा मत करना आप डर के इतने सारे काम को आप सोचेंगे मुझे तो बनना ही नहीं आरएस ऑफिसर, और ये सारे इतने सारे काम हैं, कैसे कर पाएंगे। यस, टीम इज देयर, ये टीम वर्क है और सब हो जाता है, सब कर लेते हैं। और सारी चीजें आपको जब आप चूंकि ओटीएस में ट्रेनिंग लेंगे तो सारी चीजें सिखाई जाएंगी बाकायदा, आप सीख पाएंगे। लाइट्स पोर्टल है जिस पर लीगल जो केसेज होते हैं कोर्ट में वो होते हैं। दिव्यांग पंजीकरण, वीसी होती है, जाति प्रमाण पत्र, अल्पसंख्यक प्रमाण पत्र, शस्त्र लाइसेंस, उच्च न्यायालय की रिट्स वगैरह, लोकायुक्त प्रकरण, सूचना का अधिकार, लोक गारंटी, जन सुनवाई, माता पिता वरिष्ठ नागरिकों का भरण पोषण अधिनियम, सीनियर सिटीजन मेंटेनेंस एक्ट जो है उसकी कार्रवाई भी एसडीओ को करनी होती है। और अब राजस्थान किराया नियंत्रण अधिनियम, जो किराया नियंत्रण अधिनियम है उसके तहत भी एक नोडल ऑफिसर के रूप में SDM SDO काम करता है, राइट। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम के तहत काम करते हैं आप, बंधुआ मजदूर, बाल श्रम, बाल विवाह, उपखंड स्तरीय बैठक होती है, रिकॉर्ड, नकल, अतिक्रमण आप हटाते हैं, अवैध खनन आपको हटाना होता है। और देखिए बहुत सारे फिर काम है, ये लिस्ट है करीब चौवन कामों की यहाँ पर। और this is not exhaustive list, this is simple a example, okay. संस्थापन शाखा आपके पास होती है, ऑडिट होती है, भंडार खरीद आप करते हैं, खाद्य सुरक्षा एनएफएसए की जो अपीलेट अथॉरिटी है, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट, वो सबसे पहले एसडीओ ही होता है। बीपीएल की अपील आपके पास आती है, पेंशन के काम आपके पास आते हैं, विभागीय जांच आप करते हैं, परिवादों का निस्तारण करते हैं, विभिन्न कार्यालयों का निरीक्षण आप करते हैं, और भामाशाह योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना, स्वच्छ भारत मिशन, जितनी भी योजना है वो सारा करते हैं। विजिलेंस शाखा आपके पास होती है, रिलीफ होता है।
राजस्व लोक अदालत न्याय आपके द्वारा जो हुआ था वो भी आप चलाते हैं, पट्टा अभियान आपके माध्यम से चलता है, मुआवजा आप देते हैं, लैंड एक्विजिशन ऑफिसर होते हैं जनरली SDM जो है। और सीआरपीसी के तहत आप एक सौ इक्यावन, एक सौ सात जो मैंने अभी बताया, ये SDM की आपकी पावर है, आप इनको एक्सरसाइज करते हैं as an executive magistrate, right. गुमशुदा की तलाश, तलाशी वारंट, ये सब मर्ग मैंने बताया, इंक्वेस्ट रिपोर्ट 170। और बहुत सारी समिति होती हैं, 50-60 समितियां उपखंड लेवल कमेटी होती हैं डिफरेंट डिपार्टमेंट्स की, उनका हेड, उनका chairperson, sub divisional officer, sub divisional magistrate होता है, और ये आपके सारे वर्क हैं। सो राइट, तो this is important post of the SDM. आपको बताया, आप बहुत फील गुड करेंगे, आप जब बन जाएंगे और उसके कगार पर हैं, बिल्कुल एक पायदान पीछे हैं, और जंप लगाइए और जरूर होंगे। और हमेशा मैं कहता हूं, किसी शायर ने कहा है कि इतनी शिद्दत से निभाइए अपना किरदार कि पर्दा गिरने के बाद भी तालियां बजती रहें। तो आप जो भी करें मन से करें, शिद्दत से करें, अपनी तैयारी को अंजाम ऐसे ही देंगे तो जरूर आपको सफलता मिलेगी, ये मैं प्रॉमिस करता हूं। और अभी पूरे राजस्थान में दो सौ नवासी, टू एट नाइन SDM ऑफिसेज कार्यरत हैं, लगभग इतने ही SDM ऑफिस यहाँ पर बने हुए हैं। लेकिन डीवाईएसपी के जो ऑफिस हैं, सीओ पुलिस, वो कम है, डेढ़ सौ के लगभग हैं, बिल्कुल आधे ही हैं। और जो बीडीओज हैं, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर, वो भी कम है। तो इनमें कहीं ना कहीं एक पैरिटी होनी चाहिए और कोशिश ये करें कि ये जो जुरिस्डिक्शन है उसमें पैरिटी हो, पंचायत समिति, पुलिस सर्किल और SDM का लगभग एक जैसा सिंक्रोनाइजेशन हो, एक स्तर पर तीनों अधिकारी बैठें, पुलिस प्रशासन, रेवेन्यू प्रशासन, राजस्व प्रशासन और विकास प्रशासन, तीनों एक साथ जब पहिए चलेंगे तो पूरी गाड़ी आगे बढ़ेगी। ये ऐसा मेरा ऑब्जर्वेशन है और ये आपका भी होना चाहिए। Thank you very much for watching this. और I think SDM, SDO, ACM तीनों के बीच में अंतर आपको समझ में आ गया होगा। ACEM के अलग पद हैं, ACEM का कई बार चार्ज सामान्यतः SDM के पास होता है और SDM और SDO एक ही है। जब वह सब डिविजनल मजिस्ट्रेट के रूप में काम करता है तो सीआरपीसी की पावर एक्सरसाइज करता है, यानी वो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट होता है। इसी तरह से वो ACEM जब होता है तो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के रूप में सीआरपीसी की लिमिटेड पावर वो वहां पर यूज करता है, राइट। और जब वो SDO होता है तो उपखंड का अपना एक एडमिनिस्ट्रेटिव हेड होता है और वो कहीं ना कहीं पूरी, पूरे एडमिनिस्ट्रेशन पर, अपने सबऑर्डिनेट्स पर, लाइन डिपार्टमेंट पर अपनी मॉनिटरिंग करता है और कहीं ना कहीं उनका एक कोऑर्डिनेशन, एक कन्वर्जेंस वो वहां पर करता है, निरीक्षण करता है ऑफिसेज का, और उपखंड के क्षेत्र में एक अधिकारी के रूप में, एक बॉस के रूप में वहां पर काम करता है, टीम लीडर के रूप में काम करता है। तो ये था तीनों में अंतर। बहुत सारे सेशंस हम लेके आएंगे। फिर दोबारा एक बार मैं सम्यक को धन्यवाद देता हूं। Thanks to Samyak team for providing such a very brilliant and unbelievable platform for the aspirants of the RAS examination. और ये इंटरव्यू की बहुत अच्छी तैयारी करा रहे हैं, अच्छा मार्गदर्शन दे रहे हैं, एक्सपर्ट की टीम यहाँ पर इनके पास है और बिल्कुल निःशुल्क मार्गदर्शन है। बहुत सारे वीडियोज आपके यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री में आपके लिए अवेलेबल रहेंगे, आपको डाले जाएंगे। और जो जो हॉट टॉपिक्स हैं, जहाँ जहाँ ऐसा लगता है कि आपको उनकी तैयारी करनी चाहिए, वो हम टॉपिक्स आपको प्रोवाइड करेंगे। Thank you, good luck. उत्तिष्ठ है, जागृत है, प्राप वरानी बोधत है। Arise, awake and stop not till your goal is reached. Good luck.